नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सबका आपके अपने किचन में आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही मज़ेदार सी मिठाई जो खाने में टेस्टी तो लगती ही है साथ के साथ इस मिठाई की जो सबसे बड़ी बात है इसके सारे जो इंग्रिडियंट्स हैं जो सारी सामगरी है वो बहुत ही आसानी से आपको हर वक्त आपके घर में उपलब्द रहेगी इसके लिए आपको मार्केट से कुछ भी लेके आने की जरूत नहीं है एक ट्विक बनके रड़ी हो जाते हैं तो आज के लड़ू बहुत ही स्पेसल वाले हैं साथ के साथ बहुत ही ताकत भी देने वाले है रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्रेस्ट है कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर लें रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, फेमली और फ्रेंस के साथ सेर करना ना भूलें तो आईए फिर रेसिपी में आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैंने ले लिया है डेड़ कटोरी गेहूं का आटा जो आप रेगुलर अपने घर में चपाती वगरा बनाने के लिए यूज करते हैं ये विल्कुल वही वाला आटा है और इसमें एक चमच भरके मैंने ये गही डाल दिया है स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दिया अब इन सबी चीजों को अच्छे से मिक्स करके हम आटे को गूत के तेयार करेंगे आटा बहुत ज़्यादा टाइट या नरम हमें नहीं गूतना है मीडियम तरह का आटा गूत के तेयार करेंगे आटे में घी बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना है क्योंकि यह जो लड़ू हम बना रहे हैं इनमें गी बाद में जाएगा तो आप सुरू में सिर्फ एक चम्मच के करीबी घी डालें जिससे कि जो हम इसकी रोटियां बनाएंगे वो सोफ्ट बन के तयार हो आटा हमारा गुद गया है इसको अच्छे से इस तरह से चिकना कर लेंगे और अब इसको ढखके रख देंगे कम से कम 15-20 मिनट के लिए ताकि आटा आपका अच्छे से सैट हो जाए अच्छे से फूल जाए उसके बाद बहुत ही बढ़िया सी नरम नरम सी इसकी रोटियां ब में चाहिए उसी तरह का बनके त्यार हो गया है अब इस तरह से इसको एक जगाई खटा करके इसको ढख देंगे आटे को रखे वे 20 मिनट हो गया है और यह बहुत अच्छे से से सैट हो गया है देखिए बहुत बढ़ी आटा फूल गया है अब हम क्या करेंगे इसकी रोटियां बनाएंगे रोटिया आप थोड़ी सी मोटी या पतली जैसी आप चाहें वैसी बना सकते हैं अगर आप गैस पर बना रहे हैं तो थोड़ी सी पतली बना लीजे, अगर आप चूले पर बना रहे हैं तो रोटिया थोड़ी मोटी भी रख सकते हैं ठोक जिवायदा थोड़ा सूखा आटा लगाके इस तरहा से को रोल करेंगे और देखें बिल्कुल चकले पे बेलन पे कहीं पे भी आटा आप देख सकते हैं चिपक नीरा है क्योंकि बहुत बढ़िया आटा हमारा सैट हो गया है थोड़ी देर के लिए अगर हम आटे को गूत के रख देते हैं तो आप चाय बेसक उसे चपातिया ही क्यों ना बनाएं इतनी नरम मुलायम और फुली फुली बनके तयार होती है बहुत ही बढ़िया यह देखें बस मैंने इतना ही साइज रख्या ना यह बहुत जादा मोटा आने तक सेखना है धान रहे कि रोटी बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहनी चीए किनारों को भी इस तरह से गैस पर रखके हम सेखेंगे और सारी रोटी इसी तरह से सेखके हमें तैयार कर लेनी है मैं यह लड़ू अभी ताजा रोटी बना के बना रही हूं आपके पास अग आप रोटियों को फिर हलका सा गरम कर लीजिए तवे पर या गैस पर और मैंने सारी रोटियां एक के बाद एक देखें बना के इन पर थोड़ा थोड़ा घी लगा के इनको एक के उपर एक रख दिया था ताकि रोटिया अच्छे से नरम हो जाए और आप देखी सकते हैं क आपके हाथ को पता ही नहीं चलेगा और बहुत आसानी से यह देखें इसका चूरा हो जाएगा और रात की जो रोटियां बज जाती है वो तो और भी ज्यादा सोफ्ट हो जाती है उनसे तो और भी आसानी से यह चूर्मा बन जाता है घी भी मैंने थोड़ा सा गरम कर लिया है इसमें थोड़ा सा घी डालके फिर से मिक्स कर लेंगे तब ही हमने आटे में स्टार्टिंग में घी बो जादा नहीं डाला था क्योंकि हम इसके लड़ू बनाएंगे तो बाद में घी डलता है और घी डालने के बाद भी आपको इस तरह से हाथों की साहिता से आप देख सकते हैं जैसे मैं कर ली हूँ इसी तरह से बिल्कुल इसको बारिक कर लेना है बिल्कुल बारिक हो गया है यह बहुत अच्छे से देखिए यह बारिक हो गया है इस सेम प्रोसेस आप फूड प्रोसेसर या मिक्सी में भी कर सकते हैं अब इसमें घी और डालेंगे मेरी अभी रोटियां थोड़ी सी गरम है इसलिए मैं बहुत जादा गरम करके घी नहीं ले रही हूँ अभी तक हम ने इसमें घाला भी नहीं है मीठा सबसे लाश्ट में डालना है जब यह बिल्कुल हलका सा गरम रह जाए तब नहीं तो कई बर क्या होता है मीठा डालने के बाद वह एकदम से पसीज जाता है और फिर वह चिप चिपासा हो जाता है तो हमें वह वाला टेक्स्चर नहीं चाहिए यह मैं इसमें 3-4 चमचिये डेशी अपनी जो सककर होती है वह डाल रही हूं जालसकते हैं यह पूरा डाल सकते हैं ये कुछ बहुत यह और यहां पे देखिए कितना बढ़िया बन के हमारा यह चूरमा तयार हो गया है लड़ू बनने के लिए बिल्कुल तयार है इसमें आप अपने मन पसंद कोई भी ड्राइफ रूट भी यहां पे अड़ कर सकते हैं लेकिन घी काई फ्लेवर इतना अच्छा होता है कि किसी ड् अगर आप इन लड़ू को बहुत ज्यादा लंबे टाइम के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो जैसे हम रोटियों को चूर लेते हैं उसके बाद एक बार आप उसको फिर से गैस पे कढ़ाई में एक चमच घी डालके गरम कर लें यह वाले जो लड़ू मैं बना रही हूं य अगर आप ज्यादा लंबे टाइम के लिए चूर्मा के लड़ू बनाना चाहते हैं तो फिर आपको रोटियों को एक बार चूरने के बाद फिर से गैस पे दो-तीन मिनट के लिए एक चमच घी में भूनना है और फिर उन लड़ूं को आप 15-20 दिन के लिए भी स्टोर कर सक यह हमें ताकत भी देते हैं तो कैसी लगी आप सभी को आज की हमारी रेसिपी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं अच्छी लगी हो तो लाइक करें फैमली और फ्रेंस के साथ सेर करना ना भूलें आज के लिए इस रफ इतना ही बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई धमाके मज़ेदार मज़ेदार सी रेसिपी के साथ तब तक के लिए आप सभी को गुड़ बाई खुस रहें स्वस्त रहें मस्त रहें